हमारे साथ वक्त से थोड़ा पहले बाजार में आपको गाइड करने के लिए, आपको रणनीति बताने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं ET Now और ET Now Swadesh के editor in chief Nikunj Dalmia. Nikunj sir, very good, very good morning, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। सर, गिफ्ट nifty तो इंडिकेट कर रहा है, गिफ्ट nifty मान के चल रहा है कि जो एग्जिट पोल्स की जो नतीजे आए हैं ये एक्चुअल कन्वर्जन भी होगा। अब बेहतरीन तेजी हम देख रहे हैं गिफ्ट nifty में। आप ये बताइए सर कि गैप अप ओपनिंग की उम्मीद तो हम भी करके चल रहे हैं, आप भी मान के चल रहे हो, उस गैप के बाद बाजार में क्या करना है सर?
देखिए अभिषेक, पहले हमें समझना पड़ेगा कि इस न, एक तो जो आज मार्केट में है, आज ये कमाल की बात है कि आ, सब जगह से अच्छी खबर आ रही है। Global cues, GST, GDP, Dow futures, Dow का मूवमेंट फ्राइडे को, तो हम वो कहते हैं ना कि आ, सारे के सारे जो नक्षत्र हैं, सारे के सारे जो सितारे हैं एक साथ अलाइन हो चुके हैं। बहुत रेयर ऐसा होता है, मगर आज हो रहा है। तो हालांकि सब इलेक्शन और Exit Poll के रिजल्ट की बात कर रहे हैं, मगर मेरे हिसाब से 15-20% उछाल का कारण ग्लोबल भी रह सकता है। अब आपको मार्केट को तीन भागों में डिवाइड करना पड़ेगा, short term, medium term, long term. Short term जो कि एक दिन से एक महीने की बात है, उसके अंदर क्या हो सकता है। Medium Term एक से तीन साल में क्या हो सकता है और तीन साल के ऊपर क्या हो सकता है। तो किस पे बात करें डिम्पी, बताइए। Short term, medium term, long term.
Sir आप तीनों पे ही बात करा दीजिए, क्योंकि तीनों ही तरह के लोग हैं इस समय मार्केट के अंदर।
तो देखिए शॉर्ट टर्म में मुझे क्या लगता है क्या होगा, सबसे पहले विक्स गिरेगी। सेकंड, शॉर्ट कवरिंग की आप बाउट ऑफ रैली देखेंगे ही देखेंगे। माने ना या माने, साइडलाइंस पे पैसा बहुत है। इतने बड़े इवेंट रिस्क के पहले भले वो एफआई का डेटा हो, भले वो म्यूचुअल फंड्स के कैश लेवल्स हो या नए एनएफओ से जो भी पैसा आया है उसको वापस आना ही पड़ेगा। Lot of so you will actually see a bout of short covering आज और कल में। फिर आप देखेंगे कि जो पॉलिसी रिलेटेड stocks है उनके अंदर आज गैप अप स्टार्ट होगा। उसके बाद आप देखेंगे कि जो म्यूचुअल फंड जिनके पास कैश पोजिशनिंग है वो आएगी, और FIIs उम्मीद हम करते हैं कि वह जो साइडलाइंस पे लगे हैं उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है, वो वापस आएंगे। तो नियर टर्म, जैसे हम शॉर्ट टर्म कहते हैं, एक से एक से you know एक दिन से एक हफ्ते तक, इस समय आप देखेंगे कि क्योंकि, और अब मैं अज्यूम कर रहा हूं कि कल जो इलेक्शन के नतीजे आएंगे वो Exit Poll के कंसेंसस नतीजे से बहुत आगे पीछे नहीं रहेंगे, तो वह उनके अंदर आउट परफॉर्मेंस रहेगा। मगर मुझे लगता है कि कुछ शॉर्ट टर्म पाँच से दस परसेंट आउट परफॉर्मेंस के बाद पॉलिसी रिलेटेड stocks के अंदर हो सकता है एक नियर टर्म टॉप आ जाए, क्योंकि उनकी प्राइस और उनके अंदर गुड न्यूज़ जो होगी काफ़ी हद तक फैक्टर इन हो जाएगी। तो यह मुझे लगता है होगा आपका शॉर्ट टर्म में bout of short covering, crack in volatility, first a spike and then a pause in policy related stocks. फिर हम आते हैं Medium Term पे। Medium Term पे हमें क्या देखने को मिलता है? Medium Term में हमें देखने को मिलेगा कि आपको करेंसी में स्ट्रेंथ आएगी, बॉन्ड मार्केट में स्ट्रेंथ आएगी, रूरल इकोनॉमी में रिकवरी आएगी और उसके अलावा हम देख सकते हैं कि बैंक्स, फाइनेंशियल्स जो कि इंटरनल इकोनॉमी डोमिनेटेड सेक्टर्स हैं उनके अंदर उछाल देखने को मिलेगा, because वहाँ पर मार्केट चेंज होगा, वहाँ पर नए नए पॉलिसी सरकार की आने लगेगी, हंड्रेड डेज़ की चर्चा होनी चालू हो जाएगी, बजट ख़त्म हो चुका होगा। अगर मोदी वन का थीम था जन धन, मोदी टू का दी अगर थीम था you know आत्मनिर्भर भारत, मोदी थ्री का थीम क्या रहेगा, वह थीम एक नया थीम आएगा जो मार्केट Medium Term में एक्साइटेड हो जाएगा। और अब पाँच साल प्लस की बात करें डिम्पी जी, सबसे इंपॉर्टेंट वह मैटर करता है। I think एक स्थिर सरकार पाँच साल में हाई पी मल्टीपल रखेगी, नए इन्वेस्टमेंट्स आएंगे, करेंसी में स्ट्रेंथ आएगी, पी मल्टीपल सस्टेन करेगा। तो equity as an asset class in next three to five years will give you decent double digit returns. Currency में स्ट्रेंथ रहेगी, बॉन्ड मार्केट में स्ट्रेंथ रहेगी। तो कुल मिलाकर के short term, medium term, long term अलग अलग स्ट्रैटेजीज हैं, अलग अलग रणनीतियां हैं, मगर हर खेमे में अलग अलग परिवर्तन आएगा।
हम्म, ठीक है, तो ये आ, तीन पॉइंट्स आपने सर अच्छे से क्लियर कर दिए। अच्छा सर, एक चीज़ और भी है, आ, जैसे अभी आप बता रहे थे कि 15-20% वेटेज किसी और चीज़ों की है, आ, ये इलेक्शंस के बाद ये कंटिन्यूटी इफेक्ट रहेगा, यानी कि यही यूफोरिया मार्केट के अंदर काफ़ी दिन तक चल सकता है या फिर ये 2-4 दिन का ही मामला है सिर्फ?
देखिए डिम्पी, मार्केट एक दा, एक हफ्ता दस दिन के अंदर वो जो टेक्निकल एडजस्टमेंट होता था उसके अंदर ख़त्म हो जाएगा। फिर मार्केट बात करेगा जी बजट आने वाला है, क्या लॉन्ग टर्म टैक्स आएगा, अरे यूएस इलेक्शन आने वाले हैं, वहाँ पर रिपब्लिकन वर्सेस डेमोक्रेट में क्या होने वाला है। खबर तो आती रहेगी डिम्पी, और मार्केट के अंदर चिंताएं और इवेंट्स हमेशा रहेंगे। तो इसीलिए मैं, मैं कह रहा हूँ कि पॉलिसी रिलेटेड stocks में जो एक्साइटमेंट है, हो सकता है कि आज इनिशियल टेक्निकल रिएक्शन के बाद वह पॉज हो जाए, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं Exit Poll की, कल हम बात करेंगे you know final tally की, उसके दस दिन बाद हम बात करेंगे हंड्रेड डे एजेंडा की, फिर हम बात करेंगे बजट में क्या आ सकता है, फिर हम बात करेंगे अमेरिकी इलेक्शन की। तो देखिए markets always like to focus on something और the other.
और निकुंज सर, बड़ी थीम्स कौन सी ध्यान में रखनी चाहिए, क्योंकि मोदी 3.0 की कई सारे ब्रोकरेजेस भी हाईलाइट कर रहे हैं कि मोदी stocks जैसे कि आया कि कुछ stocks और सेक्टर्स फोकस में रखने हैं, पर अब जब एग्जिट पोल्स के मुताबिक अगर नतीजे आए तो आपको कौन सा लगता है कि कौन से सेक्टर्स पे ध्यान रखना चाहिए खास तौर से?
देखिए एक तो है जहाँ पर एक्सटेंशन चलता रहेगा, तो road railways, road railways to large extent defence, ये थीम्स तो एवरग्रीन थीम्स है। इंडिया में आपने इंडिया को डिजिटल बनाया तो डिजिटल और बढ़ता ही रहा, वो तो बढ़ता ही रहेगा। तो दो तरीके हैं, एक तो कहाँ पर एक्सटेंड एक्सटेंड हो सकती हैं थीम्स और कहाँ पर नई थीम्स आ सकती हैं। हर <clears throat> government के कुछ नए आ, कुछ नए कमिटमेंट्स होते हैं, कुछ नए विजन्स होते हैं और कुछ वह चाहते हैं इकोनॉमी को चेंज करे। तो मुझे लगता है जो नए थीम्स आएंगे वो आएंगे लैंड में, एग्रीकल्चर में, एनर्जी ट्रांजिशन में, and specially when it comes to gas and solar. ये नए थीम्स लगता है मुझे आएंगे आने वाले पाँच साल के अंदर। जैसा कि डिफेंस 2020 के बाद आया, आत्मनिर्भर भारत कोविड के बाद आया, जनधन 2014-2015 के अंदर आया। तो हर सरकार ये सरकार हर पाँच साल के अंदर नई नई चीज़ बड़े करती है जिससे इकोनॉमी का रुख बढ़ता रहे। तो मुझे लगता है कि वह फोकस एरिया ज़्यादा रहना चाहिए अगर आप एक नई चीज़ ढूंढ रहे हैं। जहाँ तक आप बात करें एक्सटेंशन ऑफ द थीम, तो अभी तो रेलगाड़ियाँ चलती रहेंगी, हवाई जहाज उड़ते रहेंगे, रोड बनते रहेंगे और डिफेंस के लिए you know defence में चेंजेस आते रहेंगे। वो तो एवरग्रीन थीम्स हैं, you know those are now becoming themes which are like India, कि भाई इंडिया के अंदर ग्रोथ आती रहेगी, कंजम्पशन होता रहेगा, एफ एम सी जी सेल्स चलती रहेगी। तो वो तो एवरग्रीन थीम्स है, well established, well monitored, good highway. मैं नई थीम्स की बात कर रहा हूँ जो मुझे लगता है कि आने वाले तीन से पाँच साल के अंदर जो छोटे हैं बड़े हो सकते हैं या जिन पे भी मार्केट का फोकस नहीं, अचानक आ जाएगा फोकस।
ठीक है निकुंज सर, बहुत शुक्रिया, बहुत ही विस्तार से और बहुत ही बारीकी से long term, medium term, short term में आपको कहाँ नजर रखनी है और थीम्स कौन से होंगे। लोग जानना चाहते हैं कि अगले पाँच साल के लिए अगर यहाँ से व्यू बनाना है, पोर्टफोलियो मेकिंग करनी है तो थीम्स पहचाना जरूरी है। आपने उनकी मदद भी कर दी है sir. Thank you so much sir आज समय देने के लिए और ये पूरी की पूरी चर्चा करने के लिए। स्पोर्ट्स को अब जोड़ेंगे हमारे साथ और आदित्य अरोड़ा, अवनी भट्ट तैयार हैं। अवनी जी, शुरुआत आपसे करना चाहेंगे। आपसे जरा ना <clears throat> वायदा को लेकर, ऑप्शंस को लेकर स्पेसिफिकली आपसे सवाल पूछेंगे। देखिए, ये तो तय हो गया है कि Exit Poll के इन नतीजों के दम पर बाजार रिएक्शन देगा, गैप अप भी होगा, गिफ्ट nifty संकेत भी दे रहा है। हालाँकि ये चीज डिस्काउंटेड थी एनडीए की कि तीन सौ, साढ़े तीन सौ सीटों तक मामला डिस्काउंटेड था, लेकिन बाजार ने पहले थोड़ा क्वेश्चन दे रखा था, बाईस साढ़े पांच सौ के आसपास हम चले आए थे तेईस एक सौ से। आप जरा ये बताइए कि ऑप्शंस में किसी को अगर ट्रेड करना हो आज बाजार के इस मूव के दम पर, आपको कहां पर मौके दिख रहे हैं, कौन से स्ट्राइक वाले ऑप्शंस में पोजीशन आप बनाने की सलाह देंगी?
Good morning Abhishek ji, Dimpy ji और Srishti ji, panelist and all the viewers. तो पहले nifty की बात करें तो uh, एक अगर गैप ओपनिंग होती है, गैप ओपनिंग तो होनी ही है जो एक्सपेक्टेड है ऑलरेडी। अगर डेटा के हिसाब से देखें तो फोर परसेंट, ट्वेंटी फोर परसेंट का india vix है और अभी छह महीने बाकी है इस साल में, मतलब चार परसेंट का मूव आ सकता है पर मंथ। तो उसके हिसाब से that translates to around नौ सौ पॉइंट nifty पे। और इसका वॉल्यूम वेटेड एवरेज अगर देखें तो बाईस छह सौ से लेके अगर नौ सौ पॉइंट जोड़ ले तो तेईस पांच सौ तक का है। तो अगर तेईस पांच सौ के आसपास अगर खुलता है मार्केट, nifty की ओपनिंग अगर वहां पे होती है तो मेरे हिसाब से वहां पे प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। उसके बियॉन्ड अगर चला भी जाता है, यूफोरिक मूव अगर आता भी है तो वो ज्यादा सस्टेन नहीं कर पाएगा। वहां से कुछ दिनों के बाद जैसे ये इवेंट खत्म होगा, एक आध हफ्ते में मार्केट रैशनलाइज हो जाएगा और फिर धीरे धीरे india vix भी कम होते हुए नजर आएगी और यहाँ से मार्केट में थोड़ा बहुत करेक्शन भी दिख सकता है। तो मेरे हिसाब से अभी ओपनिंग में तो ऑप्शन ट्रेड्स अगर कोई लेना ही है तो सेलिंग के तरफ होना चाहिए, ऑप्शन सेलिंग के तरफ होना चाहिए, क्योंकि india vix में गिरावट बिल्कुल आएगी। तो अब डायरेक्शन क्या पकड़े, तो अगर तेईस पाँच सौ के करीबन खुलता है मार्केट तो वहां से एक थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है। तो आप इसमें अभी भी दूर के जो ऑप्शंस है, ओटीएम ऑप्शंस में अच्छा प्रीमियम मिलता होगा, तो ऊपर चौबीस पाँच सौ या चौबीस छह सौ की कॉल में आप बिकवाली करके ट्रेड बना सकते हैं। आ, लेकिन व्यू इसका नेगेटिव नहीं है। ओवरऑल सिर्फ एक india vix का जो क्रैश होगा आ, उस थीम को प्ले करने के लिए हम इसमें बिकवाली करेंगे। व्यू नेगेटिव नहीं है। यहाँ से अगर थोड़ी बहुत गिरावट आती भी है या स्टेबल भी रह जाता है तो भी प्रीमियम गल जाएगा।
रणनीति होनी चाहिए आपकी nifty 50 में। देखिए अभी निकुंज सर भी हाईलाइट कर रहे थे कि छोटी अवधि में एक चीज़ तो सर्टन है कि ये जो india vix में जो हम बढ़त देख रहे थे वो ना सिर्फ थमेगी बल्कि वहाँ पे गिरावट भी आएगी। और अवनी कह रही हैं कि इस इवेंट के बाद और भी कूल ऑफ होते हुए दिखेगा india vix, और साथ ही साथ अगर इसको आपको प्ले करना है तो ऑप्शन सेलिंग पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। और व्यू जो है वो फिलहाल नेगेटिव नहीं है, बट इसको प्ले करने के लिए ऑप्शन सेलिंग पे आप फोकस ज़रूर कर सकते हैं।